तो भाइयों, आज हमारे पास बलेनो का sigma मॉडल जो कि इस कार का बेस मॉडल रहने वाला है। एंड इस वीडियो में हम इस कार के प्राइस के बारे में बात करने वाले हैं। कार के अंदर हमें क्या क्या फीचर्स मिल जाते हैं, इंटीरियर एंड एक्सटीरियर सभी डिटेल्स के बारे में बात करने वाले हैं। तो वीडियो का एंड तक जरूर देखिएगा, वीडियो काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव रहने वाली है। सबसे पहले शुरुआत करते हैं कार के प्राइस से। तो 6.60 lakh rupees ex showroom price से इसके स्टार्टिंग प्राइस रखे गए हैं। ये इस कार का बिल्कुल बेसिक वाला वेरिएंट ही रहने वाला है, तो इसके अंदर जो है फीचर्स कमी ही रहने वाले हैं। बाकी इसका इंजन जो है बिल्कुल सेम मिलता है एज अ टॉप मॉडल। तो अभी मेनली बात कर लेते हैं कार के इंजन स्पेसिफिकेशंस के बारे में। तो इस कार के अंदर हमें मिलता है 1.2 लीटर का 4 सिलेंडर VVT petrol engine जो कि पावर जनरेट करता है 88 bhp की एंड 113 न्यूटन मीटर का टॉर्क जनरेट करने में इस कार का इंजन सक्षम भी है। तो पावर के मामले में इस कार का इंजन जो है डिसेंट इनफ पावर भी जनरेट करता है। एंड बाकी बात कर लेता हूँ इस कार के माइलेज की, तो 22 के एम पी एल के आसपास इसका जो है माइलेज क्लेम माइलेज रहने वाला है। बाकी 25 तक का माइलेज भी जो है ये इजीली हाईवेज पर निकाल कर दे देती है। बाकी कार फ्रंट व्हील ड्राइव रहने वाली है and car 5 speed gear box के मैनुअल ट्रांसमिशन एंड ऑटोमेटिक के साथ भी ये अवेलेबल जरूर मिल जाती है। बात करूँ इस कार की सेफ्टी के बारे में, तो अभी तक इस कार का क्रैश टेस्ट जो है नहीं हुआ है। एंड कार के अंदर हमें दो एयरबैग देखने को मिल जाते हैं इस पर्टिकुलर मॉडल के अंदर। बाकी कार का व्हील बेस अच्छा खासा है, 2520 mm का इसका व्हील बेस रहने वाला है, जिसकी वजह से अंदर की साइड अच्छा खासा स्पेस भी बन जाता है। एंड 170 mm का इसकी ग्राउंड क्लियरेंस रहने वाली है, जो कि इस कार को इंडियन रोड के हिसाब से एकदम परफेक्ट बनाती है। अभी बात कर लेते हैं कार के एक्सटीरियर लुक के बारे में। शुरुआत करते हैं कार के फ्रंट लुक से। तो सबसे पहले फ्रंट की साइड हेडलाइट जो है वो प्रोजेक्टर हेडलैम्प मिल जाते हैं। हेलोजन का सेटअप कंप्लीटली रहने वाला है। डीआरएल्स यहाँ पर नहीं है ऑफकोर्स, हेलोजन के अंदर ही एक बल्ब दिया हुआ है। इंडिकेटर की प्लेसिंग भी यहीं पर ही मिल जाती है, जो कि कंप्लीटली हेलोजन का सेटअप है। फॉग लैंप इस मॉडल के अंदर नहीं मिलती है, प्रॉपर प्लेसिंग मिल जाती है, जो कि आप आफ्टर मार्केट या कंपनी फिटेड लगवा सकते हैं। Front grille completely blacked out colour में ही देखने को मिलती है, बड़ा वाला सुजुकी का लोगो मिल जाता है और लंबा सा गाड़ी के अंदर जो है बोनट मिल जाता है। वाइपर सिंपल वाले ही मिलते हैं। And overall front look car के कुछ टाइप के निकल कर आते हैं। रेडिएटर ग्रिल भी इसकी ब्लैक्ड आउट ही रहने वाली है, कोई भी स्किड प्लेट वगैरह नहीं है। बात करते हैं अभी कार के साइड लुक के बारे में। तो साइड से देखने में कार काफ़ी ज़्यादा सिंपल लुकिंग वाली कार लगने वाली है। और अभी बात करें कार के टायर्स के बारे में, तो यहाँ पर आपको आर फिफ्टीन इंचेस के स्टील रिम्स मिल जाते हैं। व्हील कैप आपको इसके साथ ही मिल जाएंगे और कोई भी क्लैडिंग्स वगैरह यहाँ पर नहीं है। फेंडर के ऊपर आपको इंडिकेटर्स मिल जाते हैं। ओ आर वी एम्स आपको सिंपल वाले ब्लैक्ड आउट फिनिशिंग के साथ ही मिलते हैं, कोई भी बॉडी कलर्ड ओ आर वी एम्स यहाँ पर नहीं रहने वाले हैं। डोर हैंडल्स भी कंप्लीट यहाँ पर ब्लैक्ड आउट फिनिशिंग के साथ ही मिलते हैं, जो कि बिल्कुल सिंपल से ही रहने वाले हैं। एंड साइड लुक कुछ इस टाइप के आने वाले हैं। पिलर्स यहाँ पर कंप्लीटली बॉडी कलर में ही मिलते हैं, कोई रूफ रेल्स वगैरह क-, किसी भी मॉडल में नहीं आती हैं। ब्रेकिंग सेटअप में आपको front side disc brake and rear के साइड आपको ड्रम ब्रेक मिलते हैं। एंड अभी बात कर लेते हैं कार के रियर लुक के बारे में। तो सिंपल सा आपको एंटीना मिलता है, शार्पिन एंटीना इस मॉडल के अंदर नहीं है। And rear look overall car कुछ इस टाइप के आने वाले हैं। रियर लाइट के सेटअप के बारे में बात करेंगे तो पीछे की साइड भी आपको एल ई डी डी आर एल्स मिल जाती है यहाँ पर। And indicators and reverse parking lamp आपको हेलोजन में मिलते हैं। ब्रेकिंग लाइट्स इसकी एल ई डी में दी गई हैं। बाकी बलेनो की बैजिंग मिल जाती है यहाँ पर क्रोम एसेंट के साथ, सुजुकी का लोगो एंड नेक्सा की बैजिंग मिल जाती है ऊपर की साइड। पीछे की साइड आपको डिफॉगर्स मिल जाते हैं, कोई भी वाइपर वॉशर नहीं है। हाई माउंटेड स्टॉप लैंप मिल जाते हैं विद स्पॉइलर के साथ ही, ये छोटा सा स्पॉइलर दिया गया है।
Overall rear look कुछ टाइप के हैं, चार पार्किंग सेंसर्स मिल जाते हैं, रिफ्लेक्टर्स यहाँ पर नॉन फंक्शनिंग में मिलते हैं आपको, कोई भी स्किड प्लेट वगैरह रेयर वाली नहीं रहने वाली यहाँ पर। बाकी गाइस अभी मेनली बात कर लेते हैं कार के बूट स्पेस के बारे में। तो मैग्नेटिक टेल गेट के बटन के थ्रू ये पूरा ओपन हो जाता है एंड ये 318 लीटर का पूरा बूट स्पेस रहने वाला है। डीप स्पेस है, आप आराम से तीन चार चार से पाँच बैग भी इजीली आ जाएंगे छोटे वाले। एंड सिक्सटी फोर्टी स्प्लिट के साथ ही सीट मिलती है, कोई पार्शल ट्रे वगैरह नहीं है। टू के जी के हुक्स मिल जाते हैं, कोई भी लैंप वगैरह यहाँ पर नहीं है। सिक्सटी फोर्टी स्प्लिट के साथ ये जो बीच वाली सीट रहने वाली है। बाकी ऊपर की साइड आपको कवरिंग वगैरह प्रॉपर मिल जाती है, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। एंड नीचे की साइड आपको स्पेयर व्हील मिल जाता है। इंटीरियर में चलने से पहले इसकी चाबी देख लेते हैं। तो कुछ टाइप की इसकी चाबी मिलती है, सिंपल वाली लॉक अनलॉक ही मिलता है इसके ऊपर। एंड चाबी को लगा कर ही आपको इसको ओपन करना होगा। एंड अंदर की सारी बात करेंगे तो चाबी पहले लगा देते हैं और इसके क्लस्टर को जो है ऑन कर लेते हैं कम्प्लीटली। एंड अभी अंदर बैठ के बात करेंगे आराम से। यहाँ पर आपको डोर से शुरुआत करते हैं तो डोर के ऊपर कम्प्लीटली सॉफ्ट टच मटेरियल इधर की साइड मिल जाता है, जो काफ़ी अच्छी बात है, काफ़ी प्रीमियम लगता है ये ये हार्ड प्लास्टिक मटेरियल है ऊपर की साइड। बाकी ऑल फोर पावर विंडो मिल जाती है, लॉक अनलॉक के कंट्रोल्स यहीं पर ही मिल जाते हैं, बॉटल होल्डर मिल जाते हैं, मैगजीन होल्डर प्रॉपर मिल जाते हैं, स्पीकर की प्लेसिंग मिल जाती है, स्पीकर इसके अंदर है नहीं बाय the way. और सीट्स यहाँ पर जो है सिंपल वाली मिलती है, हाइट एडजस्टमेंट के साथ ऑप्शन यहाँ पर नहीं मिलते हैं, अपर मॉडल मिलते हैं वो। अभी अंदर बैठ के बात करते हैं मेनली। तो अंदर आते ही काफ़ी साइलेंट केबिन है एंड इधर से यहाँ पर आपको traction control and idle start stop के बटन मिल जाते हैं। हेडलैम्प लेवलर का बटन भी यहीं पर ही मिल जाता है, जो कि रात के टाइम पर या पहाड़ों पर आपके काम आने वाला है। बाकी साइड वाले एसी वेंट विद एडजस्टमेंट के साथ मिलते हैं एंड यहाँ पर ये kind of carbon fibre finishing के साथ ही मिलते हैं। एंड डैशबोर्ड लेआउट जो है कुछ टाइप का है, फ्रॉन्क्स वाला ही है ऑफकोर्स, पहले ये आई थी तो यही माना जाएगा। And hard plastic material completely यहाँ पर मिल जाता है। एंड ये सिल्वर एंड ब्लूइश फिनिशिंग के साथ कम्प्लीटली रहने वाला है, जो कि दिखने में भी अच्छा लगता है। बाकी डैश के ऊपर प्लेसिंग जो इसके एसी वेंट है, इनकी थ्रो भी काफ़ी अच्छी खासी रहने वाली है। ज़्यादा फीचर यहाँ पर नहीं है, काफ़ी बेसिक बेसिक सही ये लगने वाला है। बाकी सबसे बढ़िया बात यहाँ पर आपको ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल मिल जाता है, जो कि बेस मॉडल से ये रहने वाला है। एंड इसके कंट्रोल जो है वो बिल्कुल टॉप मॉडल वाले ही लगा दिए गए हैं, बिल्कुल भी कॉस्ट कटिंग यहाँ पर नहीं की गई है, जो काफ़ी अच्छी बात है। बाकी नीचे की साइड छोटा सा स्पेस मिल जाता है, यहाँ पर अपना फ़ोन वगैरह रख सकते हैं। एंड 12 वोल्ट का पावर सॉकेट मिल जाता है, कोई भी यूएसबी सॉकेट वगैरह यहाँ पर नहीं है। जस्ट because यहाँ पर आपको इंफोटेनमेंट सिस्टम भी नहीं मिलता है, बस ये खाली स्पेस मिलता है, कोई टू डिन वाला इंफोटेनमेंट सिस्टम भी यहाँ पर नहीं दिया गया है। इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर के बारे में बात करूँ तो सेमी डिजिटल में इसका इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर मिल जाता है, बीच की साइड एमआईडी मिल जाती है screen and tachometer and speedometer मिल जाता है। बीच वाली स्क्रीन को आप इन बटन्स के थ्रू जो है कंट्रोल कर सकते हैं। यहीं पर ही आपको सभी टाइप की बेसिक इन्फॉर्मेशन, माइलेज की information and engine check warning वगैरह शो हो जाती हैं। और कुछ इस टाइप का ही है इसका इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर। बाकी स्टीयरिंग व्हील इसका सिंपल वाला मिलता है, सुजुकी का लोगो मिलता है, कोई कंट्रोल के बटन वगैरह यहाँ पर नहीं है। वाइपर कंट्रोल मिल जाते हैं, हेडलैम्प के कंट्रोल मिल जाते हैं, ऑटोमेटिक हेडलैम्प यहाँ पर नहीं है। बाकी काइंड ऑफ डी शेप में इसका स्टीयरिंग व्हील रहने वाला है। एंड बात करूँ सीट्स के बारे में तो यहाँ पर आपको फैब्रिक सीट अपॉस्ट्रोफी मिल जाती है एंड ये बकेट काइंड ऑफ सीट रहने वाली है।
Glove box इसका सिंपल सा ही है, फर्स्ट एड किट जो है इसके अंदर ही मिल जाती है ये। बाकी इस कार की जो सीट्स हैं वो लॉन्ग राइड्स के लिए भी काफ़ी कंफर्टेबल हैं, एडजस्टेबल हेडरेस्ट मिल जाती है एंड ये लैंप मिल जाते हैं। आगे की साइड कुछ भी नहीं है। I R V M जो है सिंपल वाला मिलता है मैनुअल एडजस्टमेंट के साथ ही। बाकी फ्रंट शेड के ऊपर कोई मिरर वगैरह नहीं है एंड ड्राइवर साइड भी सिंपल वाला ही फ्रंट शेड मिलता है। बाकी आपको फाइव स्पीड गियर बॉक्स और मैनुअल ट्रांसमिशन मिल जाता है, तो ये वाला मॉडल आप देख रहे हैं। एंड कोई भी आर्मरेस्ट वगैरह इस मॉडल के अंदर जो है नहीं मिलती है ऑफकोर्स। बाकी अभी बात कर लेते हैं कार के रियर साइड के कंफर्ट के बारे में। तो पीछे की साइड का डोर जो है वहाँ पर भी आपको सॉफ्ट टच मटेरियल मिल जाता है, इधर इधर की साइड सिर्फ, बाकी ऊपर की साइड हार्ड प्लास्टिक ही है। बाकी पावर विंडो कंट्रोल्स एंड यहाँ पर बॉटल होल्डर वगैरह प्रॉपर मिल जाता है। यहीं पर ही आपको डोर ओपनर वगैरह मिल जाते हैं। बाकी सीट्स की बात करूँ तो यहाँ पर भी फैब्रिक सीट अपॉस्ट्रोफी के साथ ही मिलती है, सिक्सटी फोर्टी स्प्लिट के साथ ही सीट रहने वाली है। तीन एडजस्टेबल हेडरेस्ट मिल जाती है even in the base model. बाकी पीछे की साइड जो है अच्छा खासा स्पेस मिल जाता है। आगे वाली सीट को मैंने अपनी हाइट के हिसाब से एडजस्ट करने के बाद नी रूम मेरा इस हिसाब से काफ़ी अच्छा खासा बच जाता है। रेयर इस इवेंट यहाँ पर नहीं है, बस फ़ोन वगैरह रख सकते हैं। पावर सॉकेट मिल जाता है बस ट्वेल्व वोल्ट का इधर की साइड, यहाँ पर भी अपना फ़ोन वगैरह रख सकते हैं। तो स्पेस तो अच्छा खासा ही मिल जाता है खैर यहाँ पर। और यहाँ पर आपको अंडर थाई सपोर्ट भी डिसेंट इनफ बच जाता है। ऊपर की साइड ये लैंप मिल जाता है जो कि आगे और पीछे दोनों के लिए यही है। बाकी लॉन्ग राइड के लिए सीट काफ़ी ज़्यादा कंफर्टेबल ही रहने वाली है क्योंकि फैब्रिक सीट अपॉस्ट्रोफी रहने वाली है ऑफकोर्स एंड अंडर थाई सपोर्ट भी अच्छा खासा है तो कंफर्ट भी अच्छा खासा ही रहने वाला है। तो भाई अगर आप भी कोई कार देख रहे हैं छः सात लाख के बजट में तो ये कार आपके लिए एकदम बेस्ट होने वाली है। इस कार के अंदर हमें फीचर भले ही कम मिले बट कंफर्ट अच्छा खासा मिल जाता है एंड स्पेशियस कार रहने वाली है तो अंदर की साइड अच्छा खासा स्पेस भी मिल जाता है। बाकी गाइस अभी आप मुझे कमेंट करके बताएगा कि बलेनो का बेस मॉडल आपको कैसा लगा एंड अगर आप इस कार को लेने के बारे में सोच रहे हैं या फिर आपका कोई फ्रेंड इस कार को लेने के बारे में सोच रहा है तो इस वीडियो को अपने उस दोस्त के साथ जरूर शेयर कीजिएगा। बाकी गाइस ऐसे इन्फॉर्मेटिव वीडियोस मैं लाता रहता हूँ तो मेक श्योर आप चैनल से कनेक्टेड रहेगा एंड चैनल को सब्सक्राइब करके रख लीजिएगा। तो मिलते हैं अपने अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।